हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने infinix Note 30 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना अपने आप ही ऑटो टच करने लग जाता है, यानी कि ऑटो टच की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है कि सबसे पहले तो आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे ना तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का, ठीक है। इसमें आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है, तो आपका ये वाला पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको ना ये स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको इससे पहले ना क्लियर कैच पर टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पर टैप करना है। आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है, तो आपका ये जो डेटा और ये जो कैच है इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका ये जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की ऑटो टच की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको इस सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे नीचे आपको ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको है ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में जो ऐप आपका अपडेट नहीं है, तो जो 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 ऐप अपडेट नहीं है उन सभी ऐप्स को अपडेट करना है, ठीक है। इसके लिए फोन का प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर में सबसे ऊपर एक प्रोफाइल पिक्चर होती है आपकी, इसे टैप करना है। यहाँ पर एक पेज आएगा, इसमें आपको ये मैनेज ऐप, मैनेज ऐप पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये अपडेट अवेलेबल के नीचे आपको सी डिटेल पे टैप करना है, तो आपका ये वाला पेज आएगा, ठीक है। इस पेज में आपको वो सभी ऐप्स आपके दिखाई देंगे जो आपके अपडेट नहीं है, ठीक है। तो इन सभी ऐप्स को अपडेट कर लें, जिससे आपके फोन की ऑटो टच की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते ना, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको है ना मोबाइल फोन का मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको ना सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन के ऑटो टच की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ले, लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले <coughs> दो बातों का ध्यान रखना है।
पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो आपके फ़ोन के ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना होगा, ठीक है।